ताड आसन ताड यानी ताड का पेड़ इस आसन को करते समय आपके शरीर की स्थिति ताड के पेड़ की तरह उची और मजबूत हो जाती है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले अपने पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रखकर सीधे खड़े हो जाएं अब अपने हाथों को कंधों तक उठाएं अथीरियों को सामने रखकर अपनी उंग्लियों को आपस में पकड़ें और फिर धीरे से कलाईयों को बाहर की तरफ मोड़ें अब धीरे-धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी भूजाओं को कंधो की सीद में उठाते हुए सर के उपर ले जाए इस सवस्था में अपने शरीर को स्थिर करने के बाद अब धीरे-धीरे अपनी एडियों को जमीन से उपर उठाएं और पंजो के बल खड़े हो जाए अब बिना अपना संतुलन खोए बिना पैरों को हिलाए इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहे सामानी रूप से सांस लें और छोड़े कुछ देर आराम से रहे शुरुवात में संतुलन बनाना थोड़ा कठिन हो सकता है इसके लिए आप अपने सामने एक बिंदू पर अपनी आखें कहिंद्रित करें इस आसन के नियमित अभ्यास से संतुलन बनाना सरल हो जाएगा ये आसन वीड से जुड़ी दंत्रिकाओं के संकुलन को ठीक करता है शरीर की मुद्राओं यानी पॉस्चर को बहतर बनाता है इससे जांग, घुटने और एडिया मजबूत होते हैं यदि आप रिदय रो, सरचक्राना या पैरों में सूजी हुई नसों जिसे वैरिकोज वेन कहते हैं से पीडि थों तो ये आसन ना करें दस से पंद्र सेकंड तक इस मुद्रा में रहने के बाद धीरे से अपनी सास छोड़ते हुए अपनी एडि को वापस जमीन पर रखी धीरे से उंगलियों को खोले और अपने हाथों को नीचे लाकर वापस सीधे खड़े हो जाए इस आसन का नियमित अभ्यास शारिरिक और मानसिक संतुलन विक्सित करता है त्रिकोन आसन इस आसन को ये नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इसे करते समय हमारा शरीर यानी हाथ, पैर और रीड की हटी एक त्रिकोन का आकार ले ले लेते हैं तो इस आसन को करने के लिए आप सीधे खड़े हो जाएं। अब अपने पैरों को परस पर आराम दायक दूरी पर रखकर खड़े हो जाएं। धीरे धीरे अपने हाथों को उपर उठाएं ताकि वो आपके दोनों कंधों की सीध में आ जाएं। सुनिश्चित करें कि हाथ एकदम सीधे और एक स्तर पर हो उपर नीचे या आगे पीछे नहीं। अपने बाएं पैर के पंजे को सीधा रखते हुए अपने दाहिने पैर के पंजे को 90 डिगरी हुमाएं। अब एक लंबी गहरी सांस ले। और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को दाहिनी ओर कमर से चुकाएं। दाहिनी हाथ से अपनी दाहिनी एडी को छूने का प्रयास करें। और अपने बाएं हाथ को ऊपर आसमान की ओर उठा ले। हो सकता है आप में से कुछ अपने हाथ को अपनी एडी तक ना पहुँचा पा रहे हो। तो ऐसे में अपने हाथ को वही तक ले जाईए जहां तक आपका हाथ बिना किसी तनाव के पहुँच सके। इस थिती में कुछ देर आराम से रहें। सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े पूरे शरीर में आराम को अनुभव करें। अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए वापस उपर की ओर आईए। और अपने दाहिने पैर को सीधे कर लीजी। अब अपने बाएं पैर के पंजे को घुमाएं और दुबारा यही आसन अपनी बाईं तरफ से दोराएं। यह आसन जितना सरल है उतना ही उपयोगी भी है। यह आपके कमर की मानस्पेशियों को मजबूत बनाता है। और आपको चप्टे तलमू यानी फ्लैट फूट की समस्या से भी बचाता है। जंगाओं, कंधों, छाती तथा रीड की हड़ी को मजबूत और लचीला बनाता है। लेकिन अगर आपको गर्दन या पीठ पर चोट लगी हो, स्लिप डिस्क या सायटिका जैसे पिड़ाएं हैं, तो कृपया इस आसन को ना करें। जब आप लंबी गहरी सांसें लेते और छोड़ते हैं, तो ये आपके मानसिक तनाव और चिंता का भी निवारन करता है। व्रिक्ष का अर्थ है पेड़। इस आसन में आपके शरीर की स्थिती एक व्रिक्ष के समान स्थिर, तनी हुई और मजबूत हो जाती है। सबसे पहले अपने पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रख कर सीधे खड़े हो जाएं। अपनी आखों के सामने किसी एक बिंदू पर अपना पूरा ध्यान के अंदरित करते हुए एक गहरी लंबी सांस छोड़ते हुए, सावधानी से अपने दाएं पेर को मोरते हुए, धीडे से उपर उठाएं और उसके पंजे को अपने बाएं पेर की अंदरूनी जांग पर रख दें। तक खड़े रहें। ये आसन मस्तिष्क में संतुलन, स्थिर्ता और सजप्ता को बढ़ाता है। व्रिक्षासन आपकी नियूरो मस्कूलिय को ओडिनेशन को बहतर बनाता है। इस आसन से पैरों की मानस्पेशियां मजबूत होती है। यदि आप गठिया, चक्कर या मुट तापे से पेड़ी थों तो कृपया ये आसन ना करें। दस से तीस सिकिंड तक व्रिक्षासन में खड़े रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे से अपने हाथों को नीचे ले आए। अब अपने दाएं पैर को आहिस्ते से नीचे रखकर सीधे खड़े हो जाए। एक कहरी लंबी सांस लें और छोड़ें। और अब पूरे क्रम को अपने बाएं पैर से दोहराए। व्रिक्षासन आपके शरीर के साथ साथ आपके दिमाग को भी तंदुरुस्त बनाता है। इस आसन से आपके मस्तिश्क की सजित्ता बढ़ती है और आप अपने काम को एक करता से करने में सक्षम बनते हैं।